हेलो रॉक स्टार्स, तो बहुत सारे बच्चे अभी भी आंसर की जो भी OMR sheet है वो रिलीज तो हो गया, चैलेंज कैसे करें? सबसे बड़ी समस्या है कि बच्चों को पता ही नहीं चल पा रहा है कि हम कैसे चैलेंज करें। तो इसीलिए हम एक बहुत सिंपल सा, इसको आप, इस बोर्ड को आप अपना मोबाइल समझ सकते हैं या आपके पास लैपटॉप हो, टैबलेट हो, व्हाटएवर जो भी हो, बहुत सिंपल सा स्टेप है, इस स्टेप को फॉलो करिएगा। तो जो बच्चे कहीं ना कहीं से अभी भटक रहे हैं कि कैसे क्या करना है या आपको चैलेंज करना है नहीं करना है, लेकिन आपको जानना है कि कैसे हम अपना OMR sheet को या आंसर को चैलेंज कर सकते हैं, तो एक बहुत सिंपल स्टेप में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। बहुत सिंपली आपको मोबाइल में, टैबलेट में या व्हाटएवर आपका लैपटॉप ही है, उसमें क्रोम पे जाना है आपको। ऐसे क्रोम पे गए, जो भी होगा, जैसे मान लीजिए क्रोम पे जाएंगे तो ब्राउजर बना होगा। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर्सन वन कर लिया, यहाँ गूगल का इंटरफेस दिखने लगेगा। बहुत सिंपली अगर हम सर्च में ही जाएं, जैसे कि हमने सर्च किया था exams N T A dot N I C dot in, यहाँ पे हम गए। अब यहाँ पे जब हम जाएंगे तो हम मान लीजिए कि national eligibility cum entrance test N T A exams पे क्लिक करें अगर, तो एग्जाम पे क्लिक करेंगे तो ए वाला इंटरफेस खुल जाएगा। बहुत सिंपली आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे एक लेटेस्ट न्यूज में यहाँ पे दिख रहा होगा कि click here for answer key challenge. Answer key challenge, answer key को चैलेंज करने के लिए यहाँ पे क्लिक करें। देखिए मैं सिंपली यहाँ पे टच करूंगा, क्लिक करा, ठीक है, तो आ गया यहाँ पे click here for NEET 2024 answer key challenge. आपको सिंपली यहाँ टच करना है। तो जैसे ही आपको ये वाला इंटरफेस दिखना चालू हो जाए, application number, date of birth और यहाँ क्या लिखा होगा, इंटर सिक्योरिटी पिन लिखा होगा। आपको जो भी आपका एडमिट कार्ड है उसमें एक तो रोल नंबर होगा और दूसरा एप्लीकेशन नंबर होगा। यहाँ हम डेमो के लिए एक एप्लीकेशन नंबर से आपको दिखाते हैं। मान लीजिए एप्लीकेशन नंबर से हम अगर डालना चालू करें तो देखिएगा क्या होगा, ठीक है। फिर यहाँ डेट ऑफ बर्थ डालना है कि भैया डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी, डेट ऑफ बर्थ डालना है मान लीजिए, तो डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लीजिए, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लीजिए। चलो भैया कर लेते हैं, चलो भैया आराम से कर लिया। फिर यहाँ जो कैप्चा दिया है वो कैप्चा कर लेंगे, जो भी नंबर दिया हुआ है। अब कर लिया, उसके बाद हमने कर दिया सबमिट। क्या कर दिया दोस्त, सबमिट कर दिया। तमाम डिटेल आ गया, डिटेल आ गया तो चैलेंज आंसर की या चैलेंज OMR sheet ऐसे करके आ रहा होगा। ध्यान दीजिएगा, चैलेंज आंसर की, चैलेंज या view challenge answer key, challenge OMR sheet. चलिए देखते हैं, चैलेंज मान लीजिए आंसर की का करना हो तो यहां देखिए आप ऐसे खुल के इंटरफेस चलाएगा, ठीक है, ऐसे पूरा सेट जो आपका एग्जामिनेशन में सेट नंबर आर सिक्स था, ऐसे जो भी था वो पूरा चलाएगा। अब चैलेंज आपका आंसर की दिखा रहा है कि आपने ये किया है और आपको लगता है कि कोई वैलिड प्रूफ है। जैसे इसमें पीछे जाएंगे, अगर आप मान लीजिए पीछे जाएं, पीछे जाएंगे तो व्यू चैलेंज अन आंसर की, अभी तक आपने कोई चैलेंज नहीं किया है इसलिए ऐसा आ रहा है। Please challenge at least one question, तब जाके आपको दिखाएगा। OMR sheet को चैलेंज करना हो कि OMR sheet कैसे चैलेंज करें, तो यहाँ OMR sheet जो है वो दिया हुआ है ऐसे, तो आप देखिए जो भी भरा गया होगा, जो भी इस बच्चे का होगा जिसका, आप OMR sheet भी व्यू कर सकते हैं। तमाम चीज़ें आपको दी हुई हैं। कोई भी आंसर देखिए एकदम एग्जैक्टली वैसे ही OMR sheet यहाँ पे भी चेक कर सकते हैं कि अगर कोई चीज़ गलती आपने भर दी है तब भी आप उसे क्या कर सकते हैं, सही करा सकते हैं। तमाम चीज़ें हैं, तो आप ऐसे जाइए, प्रोसीड करिए। जब ऐसे प्रोसीड करिएगा तो आपको जो भी समस्याएं हैं आपकी, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, वो सारी प्रॉब्लम्स क्या होंगी, दूर हो जाएंगी। तो हमें लगता है कि आपको एक एक स्टेप समझ में आ गया होगा। जैसा कि मैं बताया, एक एक स्टेप को देखेंगे तो पीछे करते चलें अगर हम, तो एक बार और इसी स्टेप को पूरा समझा दूं मैं कि करना क्या है। बेसिकली आपको बेसिकली आपको अपना मोबाइल लेना है। मोबाइल लेने के बाद क्या करना है भैया, मोबाइल लेने के बाद मोबाइल हो, टैबलेट हो, लैपटॉप हो, आपको जाना है गूगल वाले भैया में। गूगल वाले भैया में जो भी इंटरफेस है खोलना है। खोलने के बाद क्या करना है भैया, आपको जाना है exam dot N T A dot N I C पे। यहाँ national eligibility cum entrance test पे क्लिक करिएगा तो यहाँ आएगा click here for answer key challenge. Click here for answer key challenge पे गए, यहाँ क्लिक किया, यहाँ क्लिक किया, चलो भाई कर दिया। अपना एप्लीकेशन नंबर डालिए, डेट ऑफ बर्थ डालिए, कैप्चा डालिए। जैसे ही सबमिट करेंगे चैलेंज का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि हमने दिखाया कि आंसर की भी चैलेंज कर सकते हैं और OMR sheet भी चैलेंज कर सकते हैं। चैलेंज आपका तभी सबमिट होगा जब एटलीस्ट कम से कम एक क्वेश्चन का आपने प्रूफ के साथ सबमिट किया है, ठीक है। तो इसी स्टेप को फॉलो करिए, अपना आप OMR sheet भी देख सकते हैं, जैसा कि हमने देखा कि आपका क्या OMR sheet भरा हुआ है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो लगता है कि वो OMR sheet में गलती भर दिए होंगे, रोल नंबर, नाम, ये तमाम चीज़ें वो देख सकते हैं, सुकून में आ सकते हैं। तो फॉलो करिए इस स्टेप को। धन्यवाद, बाय बाय।